बार बार कहने पर, देखने पर भी जो बातें जीवन साथी नहीं समझ पाते, कैसे वही दर्द और टीस एक अनजान व्यक्ति बस आवाज़ सुनकर समझ जाता है। नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए सिया की कहानी को आगे बढ़ाते हैं। सुनते हैं विनीता अस्थाना जी का लिखा खूबसूरत उपन्यास, बेहया का दूसरा भाग। तृष्णा एक अत्यंत महत्वाकांक्षी और बुद्धिमान महिला थी, जिसने इस कंपनी में अपनी पोजीशन, अपनी प्रतिभा, मेहनत और बेशक अपनी सुंदरता के दम पर हासिल की थी। अपनी नुकीली पेंसिल हील से लेकर तीखी ज़ुबान तक कब किसका कैसे उपयोग करना है वह सब जानती थी। मर्द उसे पसंद करते थे और औरतें नापसंद। उसे बखूबी पता था कि बड़े डील्स को हथियाने में उसे अपने रूप का कैसे इस्तेमाल करना है। वह लगभग तीस साल की बेहद चालाक और शातिर महिला थी। महज तीन साल के भीतर ही उसने इस कंपनी में रिसेप्शनिस्ट से क्रिएटिव राइटर तक का सफ़र तय किया था। कुछ सालों में उसने एक और बड़ी छलांग लगाई और अब कंटेंट हेड बन चुकी थी। कुछ लोगों का यह भी सोचना था कि इस ओहदे तक पहुँचने के लिए वह अपने सभी बॉस के साथ सोई है। अफवाहें तो ये भी थी कि तृष्णा काफ़ी समय से भास्कर को खुश करती आई है, जिसके कारण उसे यह पद मिला है। तृष्णा सिया का बहुत सम्मान करती थी। उसके एक रिसेप्शनिस्ट से लेकर कंटेंट राइटर बनने की ट्रेनिंग के पीछे सिया का ही हाथ था। युवा और उत्साही तृष्णा को सिया में एक सलाहकार और मार्गदर्शक मिला, जिसने उसके सीखने के जोश और कमाने की भूख को पहचाना। उसने तृष्णा को पहले छोटे रिसर्च वाले काम दिए और उसके बाद वह उसे महत्वपूर्ण मीटिंग्स में लेकर जाने लगी। मीटिंग के टाइम कोऑर्डिनेशन से लेकर डिस्कशन नोट्स तैयार करने तक कृष्णा ने सब कुछ बहुत जल्दी सीख लिया। इसके बाद सिया ने उसकी रुचि के अनुसार उसे राइटिंग असाइनमेंट देने शुरू किए। सिया जानती थी कि तृष्णा लिखने में बहुत अच्छी थी, बस उसे थोड़ी गाइडेंस की ज़रूरत थी। तृष्णा तलाकशुदा थी। कुछ लोग यह भी मानते थे कि खराब शादी से निकलने में सिया ने ही तृष्णा की मदद की थी, क्योंकि उसका पति शराबी और निकम्मा था। तब से तृष्णा के कई अफेयर हुए, लेकिन किसी भी आदमी के साथ वह सीरियस रिलेशनशिप में नहीं आई। उसके पास खुशहाल ज़िंदगी जीने और घूमने फिरने के लिए ढेरों दोस्त थे, जिसमें ज़्यादातर पुरुष थे। अब तक अभिज्ञान के पास तृष्णा के बारे में काफ़ी जानकारी इकट्ठी हो गई थी। उसने तृष्णा से रोज बातचीत करनी शुरू कर दी, ताकि उनके बीच पुणे की मीटिंग से पहले एक अच्छा तालमेल बन सके। मीटिंग के लिए बस दो ही दिन बचे थे। सब कुछ लगभग तैयार था। अभिज्ञान तृष्णा को और अच्छे से समझने के लिए डिनर पर साथ ले गया। वे साउथ दिल्ली के एक शानदार मॉल में आए थे। अभिज्ञान उसे अपनी पसंदीदा वीकेंड डेस्टिनेशन पर लेकर गया, एक टेरेस रेस्टोरेंट में, जिसमें लाइव म्यूज़िक भी था।
तो उसने चुप्पी तोड़ने की कोशिश की। तो क्या? वह मुस्कुराई। आपको यह जगह कैसी लगी? बहुत अच्छी। यहाँ पर सिया मैम के साथ कई बार आना हुआ है। यह उनकी पसंदीदा जगहों में से एक है। ओह प्लीज़, उनका नाम मत लो। कोई भी नहीं, प्लीज़। कम से कम यहाँ तो मैं उनका नाम नहीं सुनना चाहता। वह मन, वह अपने मन में चिल्लाया। उसके बावजूद उसने खुद को शांत और स्थिर रखते हुए पूछा, आप क्या लेना पसंद करेंगी? तुम्हारे पास क्या है पेश करने के लिए? एक शरारती मुस्कान के साथ उसने पूछा। आप जैसी खूबसूरत महिला के लिए मेरे पास देने को बहुत कुछ है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मिलने के लिए थोड़ा वक्त निकाला। मैं आपके लिए वाइन ऑर्डर करूँ? उसने एक सज्जन आदमी की तरह बातचीत करना शुरू किया। ओह, मुझे नहीं पता था कि तुम इतने जेंटलमैन टाइप हो और हाँ और? अच्छे और रोमांटिक और हम्म और? और बहुत ज़्यादा हॉट। ओह, वाकई? अभिज्ञान इस बात से खुश था कि वह इतनी जल्दी बात को आगे बढ़ा रही थी। हाँ, मुझे यकीन है कि तुम ये जानते हो और मैं कोई पहली औरत तो नहीं हूँ जो तुमसे यह कह रही है। बहुत सी होंगी और उनमें से कुछ तो हमारे ऑफ़िस में ही है। वाह, क्या मैं इतना पॉपुलर हूँ? बैड बॉयज़ पॉपुलर होते ही हैं। वाकई बैड बॉय? फिर ऐसा क्या है जो इतनी खूबसूरत और जहीन महिला को इस बैड बॉय के साथ अकेले डिनर पर आना पड़ा? आपके प्रपोजल को कौन मना कर सकता है? वाइन नहीं प्लीज़, मुझे स्कॉच पसंद है। तृष्णा ने उसे एक सीधा संकेत दिया। ड्रिंक और डिनर के बाद तृष्णा काफ़ी नशे में थी। अभिज्ञान ने बार मैनेजर के साथ उसे पार्किंग तक जाने में मदद की। थैंक यू, इनकी गाड़ी यहीं पार्किंग में रहेगी। लगता है कि इनको मुझे ही ड्रॉप करना पड़ेगा। उसने तृष्णा को अपनी कार में बैठाया। बार मैनेजर जा चुका था। मुझे लगता है आप ज़्यादा नशे में हैं, मैं आपको कहाँ ड्रॉप कर दूँ? ड्रॉप? ना, मेरे घर या तुम्हारे घर? उसने सीधे पूछ लिया। माई प्लेस हनी, पर मैं नहीं चाहता कि कल सुबह आपको पछतावा हो। मेरे साथ को पहली बार एक्सपीरियंस करने के लिए तुम्हें नशे में नहीं होना चाहिए। उसने बचने की कोशिश की। मैं नशे में नहीं हूँ हॉटी, मैं तुम्हारे सुरूर में हूँ। उसने उसे कसकर पकड़ लिया। तृष्णा ने उसे ज़ोर से किस कर लिया और फिर दोनों ही एक दूसरे को कुछ देर तक किस करते रहे। इस बीच पार्किंग गार्ड ने खिड़की पर नॉक किया। सर, मॉल अब बंद हो चुका है, आप अपनी गाड़ी ड्राइव कर लें। अब एक बज चुके हैं। हाँ, बस एक मिनट। अभिज्ञान ने तृष्णा को ठीक से बिठाया, जो न सिर्फ़ नशे में थी बल्कि होश आवाज भी खो चुकी थी। वह उसकी आँखों में प्यास देख सकता था। अभिज्ञान उसे अपने घर ले गया, उसे बिस्तर पर लिटाया, उसकी हील्स उतारी और वहीं बैठ गया। उसके बिस्तर पर एक हॉट लड़की थी जो उसे पाना चाहती थी।
फिर भी जाने क्या था जो अभिज्ञान को रोक रहा था। उसने ज़िंदगी भर औरतों के साथ यही तो किया था। सभी हॉट और खूबसूरत औरतों के साथ अपनी सब इच्छाओं को पूरा किया था। वह भी सिर्फ़ उन्हें अपने प्यार में बांधकर। उसके पास एक हैप्पी लव लाइफ थी, या सच कहें तो अच्छी सेक्स लाइफ। लेकिन आज वह उस औरत को छूना भी नहीं चाह रहा था। अभी वह तृष्णा के बारे में सोच ही रहा था कि तृष्णा ने उसे अपने पास खींच लिया और उसे किस करने लगी। इससे पहले कि वह कुछ रिएक्शन देता, तृष्णा ने उसके शर्ट के लगभग सारे बटन खोल दिए और अपना टॉप भी उतार दिया। इसके बाद वह खुद को रोक न सका। जल्द ही पूरे कमरे में उतरे हुए कपड़े पड़े थे। एकाएक हाफने और आहों की आवाज़ के बीच अभिज्ञान रुक गया। उसने उसके चेहरे को गौर से देखा। ये तो वो नहीं है। उसने अपनी दिलचस्पी खो दी थी। तृष्णा ने उसे और करीब खींच लिया। Don't stop baby, don't stop, I want more. उसने उस रात कई बार सेक्स किया, हर संभव पोजीशन और अवस्था में। दोनों ही अपने लंबे लव मेकिंग सेशंस के बाद बहुत थक गए थे। तृष्णा सो चुकी थी। अभिज्ञान ने एक सिगरेट जलाई और बालकनी में बैठ गया। वह अपने आप को बहुत अलग महसूस कर रहा था। तृष्णा सेक्स में तमाम तरह के प्रयोग करने वाली महिला थी। उसने अभिज्ञान को सेक्स के दौरान तंत्र योग सिखा दिया था। वह नहीं चाहती थी कि अभिज्ञान का मन फिर से उचट जाए। उधर अभिज्ञान ने भी सेक्स जैसी चीज़ के लिए कभी मना नहीं किया था, लेकिन आज कुछ अजीब ही स्थिति थी। एक खूबसूरत महिला के साथ होते हुए भी उसे सब कुछ फीका और बोरिंग लग रहा था। वह जितनी बार भी सब जल्दी से खत्म करने की कोशिश करता, तृष्णा ऐसा नहीं होने देती, वरना वह उसे कब का बीच में ही छोड़ देता। ये क्या हो रहा है? मेरी उम्र ढल रही है या ये कुछ और है? वह अपने दिमाग पर जोर डालकर उस बात को याद करने की कोशिश कर रहा था जिसने उसे रोक दिया था। उसे सही से कुछ याद नहीं आ रहा था। वह नशे में था और थका हुआ भी। सोफे पर ही उसकी आंख लग गई। गुड मॉर्निंग अभिज्ञान, उठो। तृष्णा उसके सामने तैयार खड़ी थी। Who is it? अभी भी नींद में ही था और बमुश्किल उसका चेहरा देख पा रहा था। मैं हूं तृष्णा, उठो। वह मुस्कुराई और उसने उसकी पीठ थपथपाई। तुम मेरे रूम में क्या कर रही हो? अभिज्ञान ने आश्चर्य से पूछा। क्या तुम अभी भी होश में नहीं हो? वह चिढ़ गई। What? Oh oh my God, I am sorry, मुझे थोड़ा वक्त दो। वह खीसे निकाल कर बोला। वह भी मुस्कुराई। सो? हाँ तो तुम तो जंगली हो, बिल्कुल जंगली बिल्ली। उसने अपनी हैरानी को ढकने की कोशिश की। हाँ मैं हूँ, ये मैं जानती हूँ, लेकिन तुम्हें क्या हो गया था? मुझे तो तुमसे थोड़े और ज़्यादा की उम्मीद थी कि तुम हॉट हो, लेकिन ऐसा लगा कि तुम थके से और खोए खोए थे। नहीं तो ऐसा नहीं है। हाँ बस थक गया था और यहाँ काम का बोझ भी बहुत है। मुझे इंडिया पसंद नहीं है। उसने एक वाहियात बहाना बनाया। मैं समझ सकती हूँ और तुम पूरी रात सो भी नहीं पाए। तृष्णा ने एक शरारती मुस्कान बिखेरी। वह मुस्कुराया। उसके होठों पर एक नकली मुस्कान थी, यानी तृष्णा को लगा कि मैं खो गया था। पर ऐसा क्यों?
कम ऑन अभिज्ञान, क्या कर रहे हो? तुम अपना नाम डुबो दोगे, ऐसा होने से रोकना होगा। उसने खुद से बात करते हुए अपना उत्साह बढ़ाना शुरू किया। ऑफ़िस के रास्ते में उसने तृष्णा से पूछा, तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि मैं खो गया था? मैं तो बस तुम्हारी खूबसूरती को अपनी बाहों में और ज़्यादा महसूस करने की कोशिश कर रहा था। सच, मैं कितनी नासमझ हूँ। मुझे लगा कि तुम मेरे अंदर किसी और को तलाश कर रहे हो। जिस तरह से तुम मुझे देख रहे थे, मुझे लगा कि तुम मुझे पहचान नहीं पा रहे हो। उसने शर्माते हुए कहा, कम ऑन बेबी, मैं तुम्हें देख ही रहा था। तुम बहुत सुंदर लग रही थी। तुम्हारा चेहरा चमक रहा था। मैं तुम्हारी आँखों में अपने पैशन की झलक देख रहा था। अपने आप को देखो, तुम आज एक टीनेजर की तरह दिखाई दे रही हो। अच्छा, वह शर्माई। जैसे ही दोनों साथ में ऑफ़िस में घुसे, खुसर पुसुर शुरू हो गई। Good morning ma'am. तृष्णा ने सिया को विश किया और जवाब में सिया ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया। सिया ने पीले रंग की साड़ी पहनी थी, जिसका बॉर्डर मैरून था। वह साड़ी उनके ऊपर खूब जच रही थी। बहुत हल्का सा मेकअप, एक छोटी सी बिंदी और झुमके, वह नज़ाकत वाली खूबसूरत लग रही थी। अभिज्ञान अपनी नज़रों को उसके चेहरे से हटा नहीं सका। वह प्रशंसा भरी नज़रों से बार बार उसकी ओर देखने को मजबूर था। पकड़ लिया, नाम्या ने उसके कान में धीरे से फुसफुसाया। क्या? उसने मासूमियत से पूछा। मैंने आपको देखा। एक्सक्यूज मी, आप सिया मैम को घूर रहे थे। तुम पागल हो क्या? नहीं, पर शायद आप उनसे आकर्षित हो रहे हैं। आज वो कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत लग रही हैं। पता नहीं वो ब्राइट कलर्स क्यों नहीं पहनती। देखो ना, ये उन पे कितना फबता है। तुम गे हो नाम्या? Shut up. सही में, मेरा मतलब है जिस तरह से तुम सिया की हमेशा तारीफ़ करती हो, मुझे शक होता है। उसने बात को बदल दिया और अपनी केबिन की तरफ़ चला गया। जैसे ही वह कुर्सी पर बैठा, उसने एक सिगरेट जला ली और कंपनी में गुजारे पिछले कुछ हफ़्ते उसकी आँखों के आगे घूमने लगे। जो कुछ नाम्या ने कहा था, वह सब उसके दिमाग में चल रहा था। मैंने कल सिया को देखा था। हाँ, मैंने सिया को देखा था, हँसते हुए मेरी बाहों में। उफ, ये क्या था? कुछ पल का सपना था जैसे, जिसके चलते मैं, ओह गॉड, नॉट अगेन. क्या यही वजह थी जिसके चलते मैं तृष्णा को छूने में झिझक रहा था? क्या मैं तृष्णा के चेहरे में सिया को ढूंढ रहा था, जैसा कि तृष्णा को भी लगा था? क्या मुझे उससे प्यार हो रहा है? इतने कम समय में वह सिया को सब कुछ बता चुका था, एक पुराने और गहरे दोस्त की तरह। उसने हर एक बात उससे कह डाली थी, चाहे सिया ने कोई जवाब दिया हो या ना दिया हो। वह क्यों हमेशा सिया की प्रतिक्रिया और हर बात पर उसके फीडबैक का इंतज़ार करता है? क्यों वह यह चाहता है कि सिया उसके गाने सुने? उसके पास बहुत सारे सवाल थे।
जिनका वह जवाब चाहता था। वह फिर से प्यार में नहीं पड़ सकता। जिंदगी में अब और झटके नहीं, बकवास, नॉट अगेन. ये सब ज़रूर उसके ख्यालों, उसकी कल्पनाओं का चक्कर है। उसके चेहरे पर एक घटिया सी मुस्कुराहट आ गई। वह अपने ख्यालों को खारिज करने की कोशिश कर रहा था। खुद को समझा रहा था कि यह बस शारीरिक आकर्षण है। ये कैसे हो सकता है? इस उम्र में आकर मैं एक सोलह साल के लड़के की तरह बर्ताव नहीं कर सकता, जिसे पहली दफ़ा किसी से प्यार हो गया हो, और ये सब उसके बारे में सोचकर जो पहले से ही शादीशुदा है। मुझे इसे ठीक करना होगा। ये सब मेरे साथ नहीं हो सकता। अभिज्ञान अपने ही ख्यालों में खोया हुआ था कि उसने सिया की आवाज़ सुनी। वॉच आउट। और अब मुझे उनकी आवाज़ भी सुनाई दे रही है, वह बड़बड़ाया। तभी सिया ने उसे हाथ से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। वह लगभग उसकी बाहों में था। सिया उस पर बरस पड़ी। क्या आप पागल हैं? करना क्या चाहते हैं आप? आप अपना हाथ जला रहे हैं और ब्लाइंड्स भी। क्या आप होश में नहीं हैं? पूरा ऑफिस जला डालोगे क्या? वह बहुत गुस्से में थी। पूरा ऑफिस इकट्ठा हो चुका था। सिक्योरिटी गार्ड ने तेजी से फैलती हुई आग को बुझाना शुरू कर दिया। वह बस उसे घूरे जा रहा था और कुछ भी नहीं बोल सका। कुछ सहयोगी उसे मेडिकल रूम में ले गए और तृष्णा ने तुरंत उसकी हथेली पर मरहम लगा दिया। तृष्णा चिंतित थी, उसकी आंखें नम हो गईं। अभिज्ञान याद करने की कोशिश कर रहा था कि आखिर क्या हुआ और कैसे हुआ। हालांकि वह अभी भी कुछ सोच पाने की स्थिति में नहीं था। उसने अपने चारों तरफ देखा तो समझा कि अभी अभी उसने किया क्या है। जब वह अपने ख्यालों में खोया हुआ था, शायद गलती से उसने अपनी सिगरेट से ब्लाइंड्स को जला दिया। यह एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता था अगर सिया उसके पास टाइम पर नहीं आती। लेकिन वह मेरे कैबिन में क्या करने आई थी? वह अभी भी सिया के बारे में सोच रहा था। दर्द हो रहा है? तृष्णा ने उससे पूछा। ज्यादा नहीं। उसने वर्तमान में लौटने की और फिर से न खोने की कोशिश की। तुम आखिर सोच क्या रहे थे? कल भी तुम ऐसे ही खोए हुए थे। तृष्णा ने शिकायत भरे लहजे में कहा। आउच, ये जलन तुम्हारे साथ जलने से बेहतर नहीं है, अभिज्ञान ने तृष्णा की तरफ देखते हुए जवाब दिया। तृष्णा शर्मा गई। यह जान लेने के बाद कि ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है और आग के बढ़ने की ज़्यादा उम्मीद नहीं है, तब सिया मेडिकल रूम में आई। प्लीज़ इन्हें थोड़ा पानी दीजिए, सिया ने ऑफिस बॉय से कहा। तो मिस्टर अभिज्ञान सूर्यवंशी, अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? फीलिंग बेटर, उसने एक सहमे हुए स्कूली बच्चे की तरह जवाब दिया। ग्रेट, तो मैं आपके कैबिन के रेनोवेशन को आपके प्रोफेशनल चार्जेस में एडजस्ट कर दूंगी। ये ठीक रहेगा, आपको कोई समस्या तो नहीं है इससे? मैं मानता हूं कि मेरी गलती है।
उसने अपने आप को थोड़ा निडर दिखाने की कोशिश की। इस गंभीर बातचीत को देखते हुए तृष्णा और बाकी लोग रूम से बाहर चले गए। सिया बैठ गई। उसने उसके जले हुए हाथ को देखा, फिर उसे फायर सेफ्टी और कंपनी पॉलिसीज़ के बारे में बताया। सिया की आवाज़ बस उसके कानों तक ही पहुँच रही थी, क्योंकि वह सुन कुछ भी नहीं रहा था। कितनी खूबसूरत आवाज़ है इनकी। वह सिया की आंखों में डूब रहा था। गेहुआ सुनहरा सा रंग, मखमली होठ, लंबे बाल, ओह यस, कितने खूबसूरत बाल हैं, लंबे और चमकदार। वह साड़ी इनके फिगर को कितना सूट करती है। ये साड़ी बहुत अच्छे से पहनती हैं और जो कुछ भी पहनती हैं उसमें कितनी अच्छी लगती हैं। ऐसे ही होना चाहिए, सभी कुछ करीने से पहनना चाहिए। अभिज्ञान मन ही मन बातें कर रहा था और हैरान सा नजर आ रहा था। अभिज्ञान, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? अभिज्ञान, सिया ने उसकी फैली हुई आंखों के सामने अपना हाथ लहराया। अरे हाँ बिल्कुल। उसने ध्यान से सब कुछ सुनने का दिखावा किया। मुझे लगता है आपको ब्रेक की ज़रूरत है। कब से आपने ब्रेक नहीं लिया? नो, हाँ शायद। मुझे लगता है कि शायद आपको भी कुछ रिक्रिएशन की ज़रूरत है। तो आप मुझे हॉलीडे पैकेज भेज रही हैं? अभिज्ञान ने सवाल किया। वे दोनों ठहाके मारकर हंसने लगे। अभिज्ञान सही था, वह सिया ही थी जिससे वह सबसे ज़्यादा और हर तरह की बातें करने लगा था और उसके साथ अपनापन महसूस करता था और कभी कभार बेचैनी भी। क्या आपको एहसास है कि मैं हर बात आपके साथ शेयर करता हूँ, पर्सनल, प्रोफेशनल सब कुछ? उसने कहा। ओके, सिया काफ़ी धैर्य से सुन रही थी। What okay? वह ओके से कुछ ज़्यादा की उम्मीद कर रहा था। हाँ मुझे पता है कि आप बहुत बातें करते हैं, तो? उसने पूछा। सिया, आपको इस बात पर नाज होना चाहिए। मैं इस दुनिया में कभी किसी को कुछ भी नहीं बताता, अपने दोस्तों के साथ भी कुछ शेयर नहीं करता, लेकिन मैं आपको सब बताता हूँ। उसने अपनी प्ले बॉय की इमेज बरकरार रखने की कोशिश की। हम्म, क्या हम? उसके छोटे जवाब और सपाट चेहरे को देखकर वह बेचैन हो उठा। ओके अभिज्ञान, आप मुझे इसी बात पर नोबेल पुरस्कार के लिए नॉमिनेट करें, उसने हंसते हुए कहा। बेशक आप इसके लायक हैं, लेकिन मैं सीरियस हूँ सिया। मैं आपके साथ सब कुछ शेयर क्यों करता हूँ? इतने सालों में मैंने कभी किसी के साथ ज़्यादा बात नहीं की। वह गंभीर होकर बोल रहा था। मुझे कैसे पता होगा? सिया ने बेपरवाह होकर कहा। आप जानती हैं आप एक अच्छी श्रोता हो और आप किसी को बेवजह जज भी नहीं करती हैं। आप टांग नहीं अड़ाती और आप दखल भी नहीं देती हैं। क्या हम दोस्त बन सकते हैं? उसने बेहद औपचारिक तरीके से पूछा। क्या हम पहले से ही दोस्त नहीं हैं? सिया ने पूछा। इस तरह नहीं, आप मेरे साथ फ्रेंडली हैं, मेरे लिए अच्छा सोचती हैं, उसने उत्तर दिया। फिर किस तरह? वह उत्सुक थी।
लाइक फ्रेंड बडीज मेरा मतलब है एकदम पक्के वाले दोस्त जो ज़रूरत के वक्त एक दूसरे के लिए खड़े हों। आप समझ रही हैं? अपने दिमाग पर ज़्यादा ज़ोर मत डालिए अभिज्ञान, दोस्त बनाए नहीं जाते। आप किसी के साथ भी दोस्त बन सकते हैं, खासकर जब आप किसी के साथ सहज हों। तो परेशान मत होइए, छोड़िए इसे। उसने बात को खत्म करते हुए कहा। हाँ सहज होना, पर क्या आप हमेशा से ऐसी हैं? कैसी? जैसे कि डिटेक्टर टाइप? सिया सिर्फ मुस्कुराई। हाँ। और आप सबकी ज़िंदगी अपने मुताबिक चलाना चाहती हैं? बिल्कुल भी नहीं। अच्छा तो चारों तरफ देखिए, लोग आपसे डरते हैं और फिर भी वे इस ऑर्गेनाइजेशन को नहीं छोड़ते। आपने उन्हें फंसा कर रखा है, लेकिन वो शिकायत भी नहीं करते। आप उन पर एक क्वीन की तरह शासन करती हैं। आपका मतलब तानाशाह? हाँ वही। अभिज्ञान, आप लगभग 45 मिनट से बात को घुमा फिरा रहे हैं, प्लीज मुद्दे पर आ जाएं, उसने कहा। नहीं, मैंने ठीक कहा। हाँ, मैं केवल यही कहना चाह रहा था, उसने मुश्किल से जवाब दिया। पक्का? हाँ यकीनन। ग्रेट, ऑल द बेस्ट आपकी मीटिंग और ट्रिप के लिए। फिर मिलते हैं। वह रूम से बाहर चली गई और अभिज्ञान अब सोच रहा था कि मुझे क्या हो जाता है जब वह मेरे पास होती है। मैं अच्छी बातें कहना चाहता था और मैंने उन्हें एक तानाशाह कह दिया। मैं क्या कर रहा हूँ? क्या मैं कंट्रोल खो रहा हूँ? उसने खुद को पुणे डील और तृष्णा पर फोकस करने की याद दिलाई। ओह, अब अगले तीन दिनों के लिए कोई और एजेंडा नहीं। रात के लगभग ग्यारह बजे सिया का मोबाइल बजा। यश चिल्लाया, सिया तुम्हारा फोन इतनी रात में क्यों बज रहा है? और ये अभिज्ञान कौन है जो कॉल कर रहा है? उसने उसका फोन बेड पर फेंक दिया। सिया ने बहस नहीं की, अपना फोन लिया और कमरे से बाहर चली गई। हेलो सिया? हाँ अभिज्ञान, क्या बात है? क्या आप मेरे घर आ सकती हैं प्लीज? एक इमरजेंसी है। क्या? क्यों, क्या हुआ? सिया ने घबराहट में पूछा। ज्यादा सवाल मत पूछिए, ये बेहद जरूरी है, उसने फिर से जोर देकर कहा। नहीं, मैं नहीं आ सकती, चलिए सुबह बात करते हैं, उसने शालीनता से जवाब दिया। ओ गॉड, सिया फोन मत रखना प्लीज, तृष्णा का एक्सीडेंट हो गया, उसने संक्षेप में बताया। ओ गॉड, कब, कैसे? उसने पूछा। प्लीज ज्यादा सवाल मत पूछिए, मैं इस शहर में ज्यादा लोगों को नहीं जानता हूँ, क्या आप आ सकती हैं? अभिज्ञान ने उससे अनुरोध किया। ठीक है, मुझे पता मैसेज करिए, मैं पहुंच रही हूँ, उसने फौरन जवाब दिया। थैंक्स, उसने फोन रख दिया। वह कपड़े बदलने के लिए दौड़ी। यश पहले से ही उसके पीछे खड़ा था। वह उससे टकरा गई। तुम इस टाइम कहाँ जा रही हो सिया? उसने अधिकारपूर्ण तरीके से पूछा। तृष्णा का एक्सीडेंट हो गया है, उसने जवाब दिया। सीरियसली, तुम तृष्णा के लिए जा रही हो? तुम्हारे अलावा तृष्णा की देखभाल करने वाला कोई नहीं है? यश ने तृष्णा के लिए सिया की चिंता पर सवाल उठाया। वह मेरी एम्प्लॉई है, उसने गुस्से में जवाब दिया।
ये क्या मजाक है? उसने अपना हाथ हवा में झटक दिया। सिया आगे बढ़ने लगी। ये अभिज्ञान कौन है और क्यों अभिज्ञान ने रिपोर्ट करने के लिए कॉल किया? तृष्णा उसके साथ क्या कर रही थी? यश ने फिर सवाल किया। मैं लोगों की जासूसी नहीं करती, मुझे पहले खुद पता करने दो, मैं तुम्हें वहां पहुंचकर अपडेट करूंगी। उसने स्थिरता से जवाब दिया और चली गई। बात कुछ महीने पहले की होती तो यश के रिएक्शन से बचने के लिए देर रात सिया घर से बाहर नहीं जाती। अभिज्ञान एयरपोर्ट के पास एक स्टूडियो अपार्टमेंट में रहता था। वह जगह सिया के घर से लगभग तीस मिनट की दूरी पर थी। सिया रात के तकरीबन बारह बजे वहां पहुंची। अभिज्ञान ने दरवाज़ा खोला। कहाँ है वह? उसने घर में घुसते ही तृष्णा के बारे में पूछा। बेडरूम में, अभिज्ञान ने बताया। वह उसके पीछे रूम में गई। तृष्णा के हाथ की नस कटी हुई थी और वह बेड पर थी। एक प्राइवेट डॉक्टर उसके पास खड़ा था। वह बेहोश थी। यह अब ठीक है, चिंता करने की कोई बात नहीं है। नो डेंजर, डॉक्टर ने कहा। Thank you for the help. Abhigyan ने राहत की सांस ली और उसके साथ बाहर चला गया। जैसे ही वह कमरे में आया, सिया ने सवालों की झड़ी लगा दी। क्या आप मुझे बताएंगे कि यहाँ क्या हुआ है? किस तरह से एक्सीडेंट हुआ? मुझे एक मिनट दीजिए प्लीज, और बैठ जाइए प्लीज प्लीज। अभिज्ञान ने उसे कंधे से पकड़कर कुर्सी पर बिठाया। वो बस मेरी दोस्त है, मेरा उसके साथ कोई अफेयर नहीं है, उसने समझाया। मुझे आपकी निजी जिंदगी में कोई दिलचस्पी नहीं है और वैसे भी आपको ये सब बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। पर ये कैसे हुआ? उसने तृष्णा की कलाई पर बंधे बैंडेज की तरफ इशारा करते हुए पूछा। ओके, यस, हमारे बीच फिजिकल रिलेशनशिप है, सिर्फ दो दिन से। मात्र फिजिकल रिलेशनशिप जो कि उसने शुरू किए थे। उसने दोबारा ज़मीन की तरफ देखना शुरू कर दिया। बकवास बंद करिए अभिज्ञान। सिया को उसकी निजी जिंदगी से कोई लेना देना नहीं था। उसे अजीब भी लग रहा था कि वह अपनी निजी संबंधों के बारे में उसे क्यों बता रहा है। Let me finish please. जब तक मैं आपको सारी बात नहीं बता देता मुझे चैन नहीं मिलेगा। आज दूसरा दिन था और वो मुझसे मिलने के लिए जिद कर रही थी, लेकिन मैं मिलना नहीं चाहता था। वो मुझे फ़ोन पर गालियां दे रही थी और धमका रही थी, तो मैंने उसके कॉल का जवाब देना बंद कर दिया। फिर वो अचानक यहाँ आ गई और मुझसे ज़बरदस्ती करने लगी। मैंने जब मना किया तो उसने खुद के साथ ये सब कर लिया। उसने धीमी आवाज़ में कहा। मुझे आप पर भरोसा नहीं, सिया ने इसकी कहानी पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा। किसी को नहीं होगा, लेकिन आपको मुझ पर भरोसा करना होगा सिया। अभिज्ञान ने उसकी आंखों में देखा। क्यों तृष्णा ऐसा क्यों करेगी? सिया यह सब सुनने के बाद सकते में थी। उसका दिल कह रहा था कि अभिज्ञान झूठ नहीं बोल सकता। वह उस पर विश्वास करना चाहती भी थी, लेकिन उसका दिमाग ऐसा करने से रोक रहा था। सिया को असमंजस में देख अभिज्ञान ने धीरे से कहा, मुझे पता है कि इस पर विश्वास करना मुश्किल है क्योंकि यह आपके ज़्यादा करीब है, लेकिन यकीन कीजिए। तभी उसने अपना फ़ोन निकाला और तृष्णा के साथ दिन भर हुई सारी बातचीत को दिखाया। इसे पढ़िए।
वह सही था, तृष्णा ने ही उस पर अनचाहे फिजिकल रिलेशनशिप के लिए दबाव डाला था। ओह गॉड, एक औरत कैसे? उसके दिमाग में सैकड़ों सवाल थे। अभिज्ञान उठा, एक सिगरेट जलाई और बालकनी की तरफ चला गया। सिया पीछे से आई। I am sorry. उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह अभिज्ञान को सांत्वना दे भी तो कैसे। कोई बात नहीं, मेरी इमेज ही ऐसी है, मैं समझ सकता हूँ। उसने मुस्कुराने की कोशिश की। नहीं, मुझे लगता है कि ये हमारी सभ्यताओं की शुरुआत से चला आ रहा था कि हमने औरतों के लिए पीड़ित और आदमियों के लिए उत्पीड़क की मानसिकता पाल रखी है। मैं आप पर विश्वास करती हूँ, लेकिन तृष्णा के साथ ये सब हुआ तो मुझे लगा। I am sorry. उसने बिना बहस के माफ़ी मांग ली। It's okay. Cigarette? उसने सिया को स्मोक के लिए पूछा। हाँ, सिया ने सिगरेट सुलगाई। जानती हैं, मैं एक वॉन्डरर हूँ और मैंने एक बंजारे की तरह जिंदगी जी है। शायद मैं समाज की गुड बॉय इमेज में फिट ना हो सकूं, क्योंकि मुझे डबल स्टैंडर्ड सोसाइटी में भरोसा नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं औरतों की रिस्पेक्ट नहीं करता। मैं करता हूँ, मैं उनकी वैल्यू करता हूँ, उनका आदर करता हूँ। मैं किसी भी औरत के साथ कभी गलत नहीं कर सकता, जैसे कि स्टॉकिंग, ब्लैकमेलिंग, फोर्सिंग, ब्लेमिंग और भी बहुत कुछ। लेकिन हाँ, मैं यहाँ किसी की सेक्सुअल डिज़ायर को पूरा करने के लिए नहीं हूँ और किसी की हवस के लिए तो कभी भी नहीं। जब भी फिजिकल रिलेशनशिप हो, अपने पार्टनर की सहमति का होना ज़रूरी है। सिगरेट के कश के बीच उसने सिया को अपने और तृष्णा के बीच हुई हफ्ते भर की सारी बातचीत और दो दिन पहले की वन नाइट स्टैंड के बारे में भी बता दिया। उसने साथ ही साथ ये भी डिस्कस किया कि वह कैसे कई रिलेशनशिप में रहा, लेकिन कभी किसी के साथ कमिटेड नहीं हुआ और यह उसकी ओर से हमेशा से साफ था। उसने कभी किसी औरत को धोखा नहीं दिया। उसकी आंखों में ईमानदारी थी। सिया को भी ज्ञान के लिए बुरा लगने लगा था। पहली बार उसने बिना किसी लाग लपेट के सीधा साधा सत्य सुना था, जिसमें पुरुष के अहम की छाया तक नहीं थी। उसने हमेशा उन औरतों को परामर्श और सांत्वना दी थी जिसने ऐसी घटनाओं का जिंदगी में सामना किया था, जो अपने सहकर्मियों और मेल पार्टनर के उत्पीड़न का शिकार हुई थी। वह असमंजस में थी कि एक मर्द को कैसे सांत्वना दी जाए जो ऐसे ही किसी उत्पीड़न का शिकार हुआ है। उसने अपना हाथ उसके कंधे पर रखा और धीमी आवाज में कहा, मैं समझ सकती हूँ। सिया ने जैसे ही अपना हाथ उसके कंधे पर रखा, वह पलटा और उसे लिपट गया। आपको पता है, अभी मैं मैं बहुत अकेला महसूस कर रहा हूँ। मुझे माँ की बहुत याद आ रही है। सिया ने उसकी पीठ पर हाथ फेरते हुए कहा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हिम्मत रखिए, आप बहुत अच्छे इंसान हैं और मैं आपको ये बता दूं कि मैं आपकी और भी ज़्यादा इज्जत करने लगी हूँ। उसे अब खराब नहीं लग रहा था, वह खुद भी अपने इस बदलाव से हैरान थी।
आप बहुत उदार हैं सिया, और सॉरी अगर मैंने आपको डराया हो तो। अभिज्ञान ने मुस्कुराने की कोशिश की तो आंखों से आंसू गालों पर ढलक गए। बिल्कुल नहीं, उम्मीद है कि आप अब कुछ बेहतर महसूस कर रहे होंगे। उसने अभिज्ञान की तरफ पानी का ग्लास बढ़ाया। हाँ, वह अब भी सिसक रहा था। उसकी आंखों में आंसू थे और वह मुस्कुरा रहा था। वह उस इमेज से एकदम अलग दिखाई दे रहा था जैसा कि लोग अक्सर उसके बारे में सोचते और बातें करते रहे हैं। सिया इस तरह के आदमी की कैटेगरी को समझने की कोशिश कर रही थी जिसका नाम अभिज्ञान था। दोनों तृष्णा के रूम में वापस चले गए। वह अभी भी बेहोश थी। सिया ने अभिज्ञान को आराम करने के लिए कहा। वह दूसरे रूम में चला गया। सिया बेड के पास सोफे पर बैठ गई और सोचने लगी, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके कारण तृष्णा ने यह सब किया? यह कोई पहली बार नहीं था जब तृष्णा किसी आदमी के साथ फिजिकल रिलेशनशिप में थी, लेकिन वह अभिज्ञान को मजबूर करने की हद तक क्यों चली गई? उसने ऐसा क्यों किया? या फिर वह किसी तरह की बीमारी से पीड़ित है? तृष्णा को इन सब पर बात करने की ज़रूरत है। वह इस तरह की साइको नहीं थी शायद। और फिर एक आदमी जो शादीशुदा नहीं है, जो खुद औरतों की सहमति की इतनी इज्जत करता है, ऐसा वाकई बहुत कम देखने को मिलता है। क्योंकि शादीशुदा आदमी को जब भी सेक्स चाहिए होता है वे उसे हासिल करना चाहते हैं और चाहे कुछ भी हो वे इसे हासिल करके ही मानते हैं। सिया का चेहरा उतर गया। वह डर से कांप रही थी। उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। उसने अपने आप को शॉल से कस के ढक लिया और उसी काउच पर सो गई। सुबह हो चुकी थी। अभिज्ञान सिया को देखने आया था कि वह ठीक है या नहीं। उसने देखा कि वह एक बच्चे की तरह काउच पर सो रही थी। उसके पैर मुड़े हुए थे और हथेली चेहरे के नीचे थी। शायद उसे ठंड लग रही थी। उसने एक कंबल उठाया और उसे उड़ा दिया, पर उसके कदम वहीं ठहर गए। वह वहीं बैठ गया और सिया को देखने लगा। उसके बाल उलझे से थे पर बंधे हुए थे, फिर भी वह अलौकिक लग रही थी। कुछ तो ऐसी बात थी कि उसका चेहरा किसी एंजल की तरह चमक रहा था। इतनी बड़ी टीम संभालते हुए उसने एक एमएनसी में सबसे बड़ी पोजीशन हासिल की थी। उसके नीचे हजारों लोग काम करते थे। लोग उसे कठोर कहते हैं, लेकिन वह कभी सख्त नहीं हुई। वह कैसे यह सब मैनेज करती है? उसे सिया बहुत ही कोमल और प्यारी लग रही थी, एक छोटे से बच्चे की तरह। पर ये क्या, इनके चेहरे पर सूखे हुए आंसू। शायद इन्हें मेरे लिए बुरा लग रहा होगा। वह मुस्कुराया। फिर उसने तृष्णा को देखा। डॉक्टर ने उसे नींद के लिए हाई डोज वाली पेन किलर दी थी। एक बेहद ही मजबूत और संवेदनशील लड़की, लेकिन उसने यह सब क्यों किया? वह अभी भी रात के हादसे से उबर नहीं पाया था। सिया फोन की आवाज़ से उठ गई। जैसा कि अंदाजा था, फोन पर यश था। तुम कहाँ हो? सुबह के छह बज रहे हैं। उसने गुस्से में पूछा। मैं मैं तृष्णा के साथ हूँ। उसके हाथ की नस गलती से कट गई थी। मुझे उसे नर्सिंग होम में एडमिट कराना पड़ा। कुछ देर में आती हूँ।
उसने हकलाते हुए कहा, वह झूठ नहीं बोलना चाहती थी, लेकिन वह यह नहीं बता सकती थी कि वह पूरी रात तृष्णा की देखरेख के लिए अभिज्ञान के घर पर थी। भगवान के लिए सिया, क्या तुमने उसे अडॉप्ट कर लिया है या बात कुछ और है? मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो, जल्दी वापस आओ, बच्चे तुम्हें पूछ रहे हैं। उसने कड़क आवाज में बात की और बिना सुने कि वह क्या कहना चाहती है फोन काट दिया। सिया ने चारों ओर देखा, तृष्णा वहां पर नहीं थी। उसने अधीरता से उसे और अभिज्ञान को ढूंढना शुरू किया। वो दोनों हॉल में डाइनिंग टेबल पर बैठे थे। तृष्णा चुप थी और अभिज्ञान भी, जो बहुत कम होता था। तृष्णा ने देखा कि सिया उसकी तरफ आ रही है। उसने खड़े होने की कोशिश की। नहीं नहीं बैठो, सिया ने उसे आराम करने को कहा। I am sorry, मैं मुझे नहीं पता कि क्यों इसने इतनी छोटी सी बात के लिए आपको परेशान किया। तृष्णा ने सिया को डरी हुई निगाहों से देखा। वह कामना कर रही थी कि अभिज्ञान ने उसे कुछ न बताया हो। यह कोई छोटी बात नहीं है और अभिज्ञान से माफी मांगो, वह तुम्हारे लिए परेशान था। वह मुस्कुराई। मुझे पता है कि मैं बहुत नशे में थी, यकीन कीजिए मुझे कुछ भी याद नहीं कि मैंने क्या किया। कोई बखेड़ा खड़ा करने का मेरा कोई इरादा नहीं था। उसने अभिज्ञान से नरमी से कहा। It's okay, अभिज्ञान ने ठंडेपन से कहा और सिया से पूछा, आप क्या लेंगी, चाय या कॉफ़ी? कुछ नहीं, मुझे अब चलना चाहिए। वह जल्द से जल्द घर पहुंचना चाहती थी। ओके, इस मदद के लिए बहुत शुक्रिया, अभिज्ञान ने आभार प्रकट करते हुए कहा। वह मुस्कुराई और कहा, ध्यान रखना। सिया दरवाजे की ओर बढ़ी। सुनिए सिया, अभिज्ञान ने उसे रोका, आप इसे भी अपने साथ ले जाइए, रास्ते में ड्रॉप कर दीजिएगा, मुझे ऑफिस के लिए देर हो जाएगी। उसने तृष्णा की ओर इशारा करते हुए कहा। नो प्रॉब्लम, सिया समझ रही थी कि अभिज्ञान तृष्णा के साथ अकेले नहीं रहना चाहता। तृष्णा भी उठी और सिया के पीछे चलने लगी। सिया तृष्णा को छोड़ने के बाद घर पहुंची। उसे यह देखकर राहत मिली कि यश घर पर नहीं था। वह जैसे ही ऑफिस पहुंची, उसने बोर्ड रूम से आते हुए हल्के हल्के म्यूजिक को सुना। उसने अंदर झांका तो देखा अभिज्ञान ही था जो गिटार बजाते हुए गाना गा रहा था। एक ऐसा गीत जो उसने पहले कभी नहीं सुना था। गीत के बोल बहुत अच्छे थे, शानदार कंपोजिशन और मंत्रमुग्ध कर देने वाली आवाज़। अभिज्ञान दरवाज़ा बंद करने के लिए पीछे मुड़ा तो उसने पाया कि सिया सामने खड़ी है। सफ़ेद लिनन का कुर्ता और पैंट पहने, उस पर नीले रंग का स्टॉल डाले हुए वह सफ़ेद रंग में काफ़ी फ्रेश लग रही थी। शायद यह उसका फेवरेट कलर है। कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता है कि बीती रात आपने क्या झेला है। आप तो बिल्कुल फ्रेश लग रही हैं। आखिर कैसे ये सब मुस्कुराते हुए मैनेज कर लेती हैं आप? अभिज्ञान ने उससे सवाल किया।
फिर तो हम एक जैसे हुए ना, कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता जो कल आपने झेला है। देखिए, आप भी खुश और एनर्जेटिक दिखाई दे रहे हैं। सिया ने उसी जोश से जब सिया ने उसी जोश से जवाब दिया। हाँ ये तो है। सिया, आपको अपनी ज़िंदगी में पाकर मैं खुश हूँ। मैंने आपको कल अपने बारे में सब कुछ बता दिया, खराब से खराब बात भी। आपको पता है मुझे बहुत अच्छा और हल्का लग रहा है। Thank you. मैं आपको परेशान करता रहूँगा। पर आपकी इस बेहतरीन शख्सियत के पीछे का राज क्या है? मेरे ख्याल से एक खुशहाल और सपोर्टिव फैमिली, राइट? वरना इतने बड़े बिजनेस को मैनेज करना इतना आसान नहीं होता, उसने संक्षेप में कहा। सिया मुस्कुराई और टॉपिक बदलते हुए बोली, हम्म, आपने तो कहा था कि आपको देर हो जाएगी। हाँ, मगर फिर मैंने सोचा कि अगर मैं देर से पहुंचा तो बॉस गुस्सा हो जाएंगे, इसलिए मैं दौड़ता हुआ आ गया। वह हंसने लगा। यस, खासकर तब जब बॉस इज प्रिटी अनोइंग, है ना? उसने मस्ती में जवाब दिया। अभिज्ञान ने दो शब्दों को जोर से दोहराया, प्रीटी और एनोइंग। सिया ने बातचीत की दिशा को मोड़ दिया। आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, और वह गाना कौन सा था? ओह, वो मेरी अपनी कॉम्पोजिशन है। उसके चेहरे पर गर्व तैर रहा था। आपकी? सिया ने मुंह बिचकाया। सिया, मैं लिखता हूँ, कंपोज करता हूँ और गाता हूँ। आप जानती हैं कि मैं एक म्यूजिशियन भी हूँ। उसके रिएक्शन को भांपते हुए अभिज्ञान ने जवाब दिया। वाकई कितने क्रिएटिव हैं आप, उसने एक मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। Thank you madam. उसने नाटकीय रूप से सिर झुका दिया। सिया हंसने लगी। उन दोनों ने बीती रात हुई घटना के बारे में एक शब्द भी नहीं कहा। डाटा मैट्रिक्स की मीटिंग सिर पर थी और अब तृष्णा वहां नहीं थी। सिया ने कंटेंट और प्लानिंग टीम के साथ ही ट्रेनिंग टीम को भी मीटिंग के लिए बुलाया। तृष्णा का कल रात एक्सीडेंट हो गया। वो लगभग एक हफ्ते तक ऑफिस ज्वाइन नहीं कर सकेगी। डॉक्टर ने उसे आराम करने की सलाह दी है। सिया ने मीटिंग की शुरुआत की। तो कल रात तक हमारे पास अभिज्ञान और तृष्णा की टीम थी जो डाटा मैट्रिक्स की मीटिंग व प्रेजेंटेशन के लिए जा रही थी, ताकि हम डील फाइनल कर सकें। ये तीन दिन लंबी बिजनेस ट्रिप है। क्या कोई है जो इस परेशानी के वक्त तृष्णा की जगह जा सके? मैं जा सकता हूँ, अमन ने कहा। ग्रेट, तो आइए यहाँ हम डेमो प्रेजेंटेशन के साथ शुरुआत करते हैं। अभिज्ञान, क्या आप इन्हें असिस्ट करना चाहोगे? सिया ने अभिज्ञान की तरफ देखा, जो तेजी से अमन और उसकी टीम के साथ तैयारी में लग गया।
अगले तीस मिनट में दोनों डेमो प्रेजेंटेशन के लिए तैयार थे। अभिज्ञान ने अपना प्रेजेंटेशन शुरू किया और फिर अमन को कमान सौंप दी। अमन शायद थोड़ा नर्वस था और कई कोशिशों के बाद भी बीच बीच में अटक जा रहा था। दो तीन कोशिशों के बाद फिर सिया ने हस्तक्षेप किया। Hey hey wait a minute. Sorry ma'am, इस प्रेजेंटेशन को बनाने में सबसे ज़्यादा योगदान मेरा है। इसके बावजूद मैं ठीक से प्रेजेंट नहीं कर पा रहा। अमन ने उससे कुछ कहने से पहले ही मायूस होकर बोला, कोई बात नहीं, मैं समझ सकती हूँ। ये अचानक से तुम्हारे सर पर आ गया। तुम अपने काम में बेहतरीन हो अमन, खासकर कॉन्सेप्ट डिज़ाइनिंग और डेवलपिंग में। तुम ही बताओ, क्या इस प्रेजेंटेशन को हम इंटरनेशनल क्लाइंट के सामने इस तरह से पेश कर सकते हैं? नहीं ना, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। कंटेंट तुम्हारी ज़िम्मेदारी नहीं है। मैं खुश हूँ कि तुमने कोशिश की, लेकिन अगर तुम यहाँ अपने ऑफिस में अपने साथियों के सामने इतना हिचक रहे हो तो पुणे के फॉरेन डेलीगेट्स और क्लाइंट को कन्विंस करना और भी मुश्किल होगा। अच्छी कोशिश थी, लेकिन तुमसे बेहतर कर पाने की क्षमता है। उसने बड़ी नम्रता से प्लानिंग हेड और साथ ही कॉन्फ्रेंस रूम में मौजूद सभी सीनियर्स को समझाते हुए कहा, मैं चाहती हूँ कि क्लाइंट्स हैंडलिंग में और लोगों को तैयार किया जाए। सिर्फ एक तृष्णा पर ही सारी ज़िम्मेदारी क्यों? बाकी किसी डिपार्टमेंट में तो इस तरह की प्रॉब्लम नहीं है। फिर कंटेंट टीम में क्यों हमारे पास लीडर्स की कमी है? मैं इस डिपार्टमेंट पर खुद ध्यान दूंगी। मुझे चार पांच लीडर्स और चाहिए। आखिर ये हमारी कंपनी का सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट है। मैं इस पर बाद में बात करूंगी। अभी कल के प्रेजेंटेशन का मुद्दा ज़्यादा ज़रूरी है। मीरा, अंशु। सिया ने मीटिंग में कुछ और चेहरों की तरफ देखा, लेकिन कोई भी इस असाइनमेंट के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं लगा। नो प्रॉब्लम, आप लोग जा सकते हैं, उसने निर्देश दिया। मीरा प्लीज़ मेरे लिए किट तैयार करो। मुझे सब कुछ दो बजे तक तैयार चाहिए, ओके? Yes ma'am. मीरा ने फ़ौरन दौड़ भाग शुरू कर दी। उसने पहले से तृष्णा के लिए बिजनेस किट तैयार कर ली थी, लेकिन सिया मैम के लिए वह चाहती थी कि हर चीज़ परफेक्ट हो। मीरा तृष्णा के लिए पिछले कई सालों से काम कर रही थी। वह जानती थी कि तृष्णा कभी भी किसी को आगे बढ़ने का मौका नहीं देती थी, खासकर बात जब क्लाइंट डीलिंग की हो। उसे लगता था कि लोग सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे तो उसकी कदर कम हो जाएगी। मीरा उसको खुश करने में लगी रहती थी ताकि एक रोज उसे मनचाहा एक्सपोजर मिल सके। सिया के लिए सीधे काम करने का यह मीरा का पहला मौका था। केवल सिया और अभिज्ञान ही अब बोर्ड रूम में बचे थे। अभिज्ञान ने पूछा, तो फिर कौन जाएगा? हालांकि मैं इसे अकेले मैनेज कर सकता हूँ और कंटेंट पार्ट को भी। भरोसा कीजिए। मुझे पता है अभिज्ञान, आप इसे कर सकते हैं, लेकिन चिंता मत करिए, इस मीटिंग के लिए आपके साथ मैं जाऊंगी, उसने जवाब दिया।
यू? अभिज्ञान ने आश्चर्य से पूछा। यस मी। दुखी हो गए? अब आपको कोई हैपनिंग सी कंपनी नहीं मिलेगी, सिया ने उसे चिढ़ाते हुए कहा। ओ ये अब बड़ी नाइंसाफी है, भगवान बचा लो मुझे, उसने ठिठोली की। अभिज्ञान इस सुखद बदलाव से बहुत खुश और उत्साहित था। वह सिया के साथ कुछ अच्छा वक्त बिताना चाहता था ताकि उसे और बेहतर तरीके से समझ सके। शाम की फ्लाइट थी। सिया और अभिज्ञान रात आठ बजे पुणे पहुंच गए। वहां तृष्णा और अभिज्ञान के लिए पहले से होटल बुक थे। तृष्णा ने सन एंड सैंड में दो इंटरकनेक्टेड रूम की बुकिंग की थी। इतनी आपाधापी में अभिज्ञान बुकिंग चेंज कराना भूल गया। उसके दिमाग में यह बात तब आई जब दोनों होटल पहुंच गए। ऐसे में उसने चुप रहना ही बेहतर समझा। दोनों ने चेक इन किया। स्टाफ ने उन्हें ऐसे बधाई दी जैसे कि वे अपने हनीमून पर हों। सिया एक स्मार्ट महिला थी। वह अभिज्ञान के बॉडी लैंग्वेज से समझ गई कि वह कुछ तो छिपा रहा था। लिफ्ट में सिया ने उससे धीरे से पूछा, तो अभिज्ञान क्या प्लान है? व्हाट प्लान? कोई प्लान नहीं है। वह सन्न था। सिया ने मुस्कुराते लिफ्ट मैन को देखा और अपनी शरारत जारी रखी। Baby are you sure no plan? तब तक अभिज्ञान ने ब्लश करना शुरू कर दिया। क्या मैं आपको रूम में चलकर बता सकता हूँ प्लीज? ओ बेबी, तुम कितने शर्मीले हो। सिया को मजा आ रहा था। जैसे ही वे रूम में गए, बेल बॉय ने उनका सामान लगेज स्टैंड पर रखा। पूरा कमरा गुलाब की पंखुड़ियों और खुशबूदार मोमबत्तियों से सजा हुआ था। सिया ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। उस लड़के ने उन्हें फिर से विश किया और रूम से चला गया। अभिज्ञान ने झेप कर रूम लॉक किया। अब आप बताना चाहोगे कि क्या चल रहा है अभिज्ञान? सिया ने साफ पूछा। उफ, देखिए यहाँ दो कमरे हैं, बस वो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं, लेकिन यह बिल पर नहीं दिखेगा। आप चिंता मत करिए, और मुझे इसके बारे में जानकारी थी, लेकिन कल रात से इतना कुछ हुआ कि मेरे जहन से निकल गया था। मैं बुकिंग चेंज कराना भूल गया। पर मैं आपको बता दूं कि ये मेरा प्लान नहीं था, ये तृष्णा का प्लान था। पर तब तक मुझे इससे कोई आपत्ति नहीं थी। आप चाहें तो हम बुकिंग चेंज कर सकते हैं। बेशक इसे तुरंत चेंज करिए, सिया ने निर्देश दिया। क्यों, आपको मुझ पर भरोसा नहीं है? उसने हिचकते हुए पूछा। बिल्कुल भी नहीं, वह मुस्कुराई। कम ऑन यार, हम दोस्त हैं, अभिज्ञान लज्जित महसूस कर रहा था। हाँ, मैं एक प्ले बॉय की दोस्त हूँ, सिया ने अभिज्ञान को कनखियों से देखते हुए कहा। लेकिन मैं आपकी दोस्त हूँ, इसलिए मुझे ऐसे इंटरकनेक्टेड रूम की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने चीज़ें और भी साफ कर दी। सिया ने खुद ही रिसेप्शन में कॉल करके बुकिंग चेंज करने का निर्णय किया। उन्हें उसी फ्लोर पर दो अलग अलग रूम मिल गए। जब तक वे सेटल हुए एक बज चुका था। दोनों अपने अपने रूम में जाकर प्रेजेंटेशन की तैयारी करने लगे। कुछ देर बाद अभिज्ञान ने सिया के रूम का दरवाज़ा नॉक किया।
कम इन। वह लेटे हुए अपने लैपटॉप पर काम कर रही थी। उसके बाल खुले थे और आंखों पर चश्मा लगा था। प्लीज जाते हुए दरवाज़ा बंद कर दें और किसी से कहिए कि मेरा पानी का जग भर दें। वह बिना ऊपर देखे हुए बोली। सफ़ेद रंग के मिडी में वह लापरवाही से बिस्तर पर लेटी थी। उसे लगा होगा कि रूम सर्विस स्टाफ है। यस मैम, मैं करता हूँ, अभिज्ञान ने पूरे जोश से उत्तर दिया। अभिज्ञान आप हैं? सिया ने हैरत से ऊपर देखा। सिया बिस्तर से उठी और उसने पिंक कलर का एक स्टॉल शॉल की तरह लपेट लिया। सिल्क स्टोल जिस पर तरह तरह के पिंक शेड्स की तितलियां बनी हुई थीं। वह सफ़ेद और गुलाबी कॉम्बिनेशन में बड़ी मोहक लग रही थी और चश्मे में तो एकदम पढ़ाकू बच्ची दिखती थी। कौन कहेगा कि वह दो बच्चों की माँ है। वह इतनी कोमल लग रही थी। नाजुक सी गुलाबी तितली। अभिज्ञान मंत्रमुग्ध था। आप कितने साल की हैं? वह अचानक पूछ बैठा। व्हाट? सिया ने कंफर्म करने के लिए पूछा। क्या अभिज्ञान ने वही पूछा है जो उसने सुना है? मैंने कहा आपकी उम्र क्या है सिया? उसने अपना सवाल बाआवाज बुलंद दोहराया। क्यों? वह उसके सवाल के संदर्भ को नहीं समझ सकी। आप सवाल बहुत करती हैं, ज्यादा क्यों और क्या मत कीजिए, बस जवाब दीजिए, उसने जोर देकर कहा। कैसा बेतुका सवाल है? उसने फिर से टाल दिया। ओके, तो मैं आपको बता दूं सिया रायजादा कि मैं आपसे प्यार करता हूं। अब आप शादीशुदा होने का दावा करें या दो बच्चों की मां होने का, और चाहे आप साठ साल की बूढ़ी औरत की तरह बर्ताव करें, मुझे अब फर्क नहीं पड़ता। मुझे आपसे बेपनाह मोहब्बत है और इस दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो अब मुझे रोक सके। मैं बस इस प्यार में डूबता जा रहा हूँ। वो सिया को एकटक देख रहा था। अभिज्ञान सूर्यवंशी, आपकी कोई बदमाशी मुझ पर काम नहीं करेगी। प्लीज प्लीज प्रिटेंड मत कीजिए। मुझे पता है आप मुझे हिटलर, डॉन, गब्बर और न जाने क्या क्या बुलाते हैं, इसलिए आप मुझे बुद्धू बनाने में इतनी आसानी से तो कामयाब नहीं होने वाले। सिया ने मुस्कुराते हुए उसके प्रपोजल ठुकरा दिया। वह खींच गया। सीरियसली, ये क्या जवाब है? इस तरह के खूबसूरत प्रपोजल का कोई ऐसे जवाब देता है क्या? अगर आपकी जगह कोई और महिला होती तो मुझसे फौरन इम्प्रेस हो जाती। इससे बेहतर जवाब मिल सकता था मुझे। वह शिकायती लहजे में बोला। वैसे क्या खूब पकड़ा है आपने, मैं बस मस्ती कर रहा था। जब आपने मुझे लिफ्ट में बेबी कहा तो मुझे लगा कि मुझे भी आपकी खिंचाई करनी चाहिए, लेकिन आप तो जाल में फंसी ही नहीं। मैं आपको बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। आपको कुछ काम था क्या? उसने आने का सबब पूछा। हाँ, मैं प्रेजेंटेशन पर काम कर रहा था और उसमें कुछ चेंजेस करने हैं। मैं नोट्स शेयर करना चाहता था, उसने जवाब दिया।
जानते हैं मैंने भी कुछ चेंजेस किए हैं और मैं आपको बताने ही जा रही थी। उसने उसे बैठने का इशारा किया। उन्होंने नोट्स में हुए बदलाव के बारे में डिस्कस करना शुरू कर दिया। जल्दी ही वे जान चुके थे कि उनके चेंजेस एक जैसे थे, बस शब्दों का चुनाव ही अलग था। उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा। अभिज्ञान खुद को यह कहने से रोक नहीं पाया। वाह, क्या कमाल की कंपेटिबिलिटी है। यश, हमारी प्रोफेशनल अप्रोच काफ़ी एक जैसी है। वैसे हमें कल जल्दी उठना है और मगरपट्टा जाना है, जो यहाँ से काफ़ी दूर है, उसने जोर देते हुए कहा। हाँ, वो हटपसर है, मैं जानता हूँ। वैसे आप शब्दों पर इतना जोर क्यों देती हैं? आप नॉर्मल नहीं रह सकती हैं क्या? अभिज्ञान ने सवाल किया। ये बिल्कुल नॉर्मल है, मैं बस क्लैरिटी चाहती हूँ, मुझे कंफ्यूजन पसंद नहीं है, उसने स्पष्ट किया। रिलैक्स या अपने दिमाग को काबू में रखना और भावनाओं पर कंट्रोल करना ठीक है, पर उन्हें दबाना अच्छी बात नहीं। थोड़ा सहज रहने की कोशिश कीजिए। हर लम्हे को खुलकर आज़ादी से जीना चाहिए। कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकती। Miss Raizada, good night, sweet dreams. उसके अंदर के ट्रेनर ने कुछ ज्ञान बांटा और जैसे ही आगे बढ़ा लड़खड़ा गया। गुड नाइट, संभाल के गिरना मत, सिया ने याद दिलाया। वह पलटा और हंसने लगा। अभिज्ञान अपने रूम में वापस चला गया, पर हजार कोशिशों के बाद भी उसे नींद नहीं आ रही थी। उसका दिमाग अभी भी सिया पर फोकस्ड था। एक औरत हर वक्त इतना सतर्क क्यों रहती है? उसे क्या परेशान कर रहा है? सिया बात करते समय इतनी सावधान क्यों रहती है? कभी भी वो रिलैक्स नहीं रहती। वह क्या छिपाती रहती है? मेरे साथ सिया की बातचीत और उसे एकदम अलग है। हालांकि वह सामान्य और कूल दिखने की कोशिश करती है, बावजूद इसके वो मुझे लेकर कुछ ज़्यादा ही सतर्क है। क्या मेरी इमेज से घबराती है? अभिज्ञान ह्यूमन साइकोलॉजी के तहत सारी चीज़ों को मथ रहा था और सिया के परफेक्ट टाइप के व्यवहार का भी विश्लेषण कर रहा था। तभी उसके दरवाजे पर किसी ने नॉक किया। जरूर सिया होगी, वो भी मेरे बारे में सोच रही होगी। इस ख्याल ने उसे खुश कर दिया। उसने दरवाज़ा खोला तो पाया कि बाहर रूम बॉय था। उसे सिया को दरवाजे पर न देखकर निराशा हुई। सर, मैम सो चुकी हैं और उनके रूम का दरवाज़ा अभी भी लॉक नहीं है, लड़के ने कहा। ओह, मैं देखता हूँ, थैंक्स। अभिज्ञान ने यह सोचते हुए जवाब दिया कि वह एक अनजान जगह पर इतनी लापरवाह कैसे हो सकती है। बस सारे नियम मेरे लिए हैं क्या? वह सिया के रूम में गया। डोर लैंच नहीं था, इसलिए ऑटो लॉक नहीं हुआ। हो सकता है हाउसकीपिंग वाले लड़के ने रूम से निकलते हुए ठीक से बंद नहीं किया और सिया शायद काम करते करते सो गई हो, या फिर सोचते सोचते। वह कमरे के अंदर गया। रात के साढ़े तीन बज रहे थे। छोटी सी बात के लिए अभिज्ञान उसे जगाकर उसकी नींद खराब नहीं करना चाहता था। वैसे वो कल रात भी नहीं सोई थी और अभी उठ गई तो फिर शायद दोबारा आंख न लग पाए। मैं ही लॉक कर देता हूँ।
यह सोचकर वह जाने के लिए मुड़ा, लेकिन पाँव उठ नहीं रहे थे। अजीब सी कशिश थी सिया के चेहरे में। एक तरफ़ अभिज्ञान का दिमाग उसे जाने के लिए कह रहा था, पर दिल सिया को करीब से देखने के लिए मचल रहा था। दिल और दिमाग की लड़ाई में दिमाग अक्सर हार जाता है। दिल की जिद के आगे कई बार दिमाग घुटने में आ जाता है, यानी घुटने टेक देता है। वह सिया के बेड के सिरहाने जाकर ज़मीन पर बैठ गया और एक टक उसके सौम्य चेहरे को देखता रहा। वह अपने पेट के बल सो रही थी, लैपटॉप ऑन था, बस स्क्रीन बंद थी। सफ़ेद रंग उस पर बहुत जचता है। सिया कितनी प्यारी और मासूम है, बहुत ही खूबसूरत और नाजुक सी, और कुछ उदास भी है। लेकिन उदास क्यों है? अभिज्ञान ने गौर से देखा। हाँ, वो तन्हा और उदास है। इतनी प्यारी और कोमल तितली जैसी है सिया, पर तितलियाँ तो चंचल होती हैं। फिर क्या है जो इनकी उदासी की वजह बन गया है? कुछ तो ज़रूर है, मुझे पता लगाना ही होगा। वह झटके के साथ उठा, सिया को कंबल उठाकर दरवाजे की ओर चल पड़ा। दरवाज़ा लॉक किया और अपने रूम में लौट गया। कई सालों से वह किसी रिश्ते में बंद कर नहीं रहा था। बिना किसी बंधन और ज़िम्मेदारी वाली रिलेशनशिप में बस मौज करना उसकी आदत बन चुकी थी। उसे अपनी पर्सनालिटी और पेशे की वजह से अटेंशन की कमी नहीं थी, लेकिन यह पहली बार था कि वह किसी बॉडी या खूबसूरत चेहरे को एडमायर नहीं कर रहा था। उसे किसी की खोई हुई खुशियों की फ़िक्र थी। अपने भीतर के इस बदलाव से वह खुद हैरान था। वह अपने आप को समझा रहा था, सिया को पसंद करने की बजाय उसके शरीर सिर्फ़ उसकी बॉडी पर फोकस करने को कह रहा था। लेकिन जैसे ही वह आँखें बंद करता, उसे सिया के हँसते हुए चेहरे पर एक जोड़ी उदास आँखें दिखती थीं। वह अपनी कल्पनाओं को उसके चेहरे से नीचे धकेलने की कोशिश करता तो उसे सिया की सुंदर हथेलियाँ दिखती, तो कभी उसकी आँखों के बीच लगी छोटी काली बिंदी, कभी उसके झूमते हुए झुमके, तो कभी उसकी साड़ी का आंचल। क्या आदमी हो यार, तुम एक शादीशुदा औरत के लिए पागल हो रहे हो। अपने आप को संभालो। वह अपने ख्यालों की दिशा ज़बरदस्ती मोड़ देना चाहता था, पर दिल के आगे उसकी एक न चली। दिल की आवाज़ दबाने के लिए उसने तेज आवाज़ में गाने चला दिए। I don't want to miss a thing. उसने जल्दी से गाना बदल दिया और अगला गाना बजा। तुमको देखा तो एक ख्याल आया, जैसे आज पूरी कायनात ही उसकी दुश्मन हो गई थी। वह सिया के साथ बीते पिछले कुछ हफ्तों को स्कैन करने लगा। अगली सुबह अभिज्ञान ने यह तय किया कि वह केवल काम पर ध्यान देगा और सिया के साथ लिमिटेड बात ही करेगा, ताकि उसे कम परेशानी हो। वह लगातार उसे देख रहा था, फिर भी उसने अपनी बॉडी लैंग्वेज में एक प्रोफेशनल डिस्टेंस को मेंटेन रखा। वह सिया को एक दोस्त के रूप में खोना नहीं चाहता था। इतने सालों के बाद तो उसे कोई मिला था जिससे वह कोई बात बिना झिझक के बांट लेता था। वह किसी भी कीमत पर अपने दिल के बहकावे में आकर इस खूबसूरत रिलेशनशिप को खोना नहीं चाहता था। मगर सिया की मुस्कान के पीछे का दर्द और उदासी की वजह जानना अब और ज़रूरी हो गया था, जो शायद केवल उसी को महसूस हो रहा था।
अभिज्ञान और सिया की प्रोफेशनल अंडरस्टैंडिंग बेहतरीन रही। डाटा मैट्रिक्स की टीम और उनके इंटरनेशनल काउंटर पार्ट्स पहले राउंड की मीटिंग और प्रेजेंटेशन में सहमत दिखे। पूरे दिन उन्होंने लगातार अलग अलग डिपार्टमेंट के प्रतिनिधियों के साथ मीटिंग की। कंटेंट, ट्रेनिंग और फाइनेंस सभी कुछ डिस्कस हो चुका था और लगभग फाइनल भी था। सिया और अभिज्ञान का पूरा दिन केवल कॉफ़ी और स्नैक्स पर गुजरा था। डाटा मैट्रिक्स ने लंच का इंतज़ाम किया था, फिर भी सिया ने काम के चलते लंच नहीं किया। मीटिंग में ज़्यादा व्यस्त होने की वजह से अभिज्ञान ने भी लंच पर टाइम वेस्ट नहीं किया। टेक्निकल टीम की कुछ शंकाएं थीं जो इस सेशन में आने की उम्मीद नहीं थी, इसलिए उसे अगले दिन एड्रेस करना था। अंत में उन्होंने प्लान किया कि वे अपनी टेक्निकल हेड को पुणे कॉल करेंगे, लेकिन डाटा मैट्रिक्स के अधिकारियों ने कहा कि यह काम स्काइप पर किया जा सकता है। इस तरह से डाटा मैट्रिक्स के ऑफिस में इनका पहला दिन खत्म हुआ। दोनों होटल की तरफ वापस लौट रहे थे। रास्ते भर अभिज्ञान कार में मीटिंग की सक्सेस की बातें करता रहा। उसे उम्मीद थी कि इस डील से बेंचमार्क कंपनी कंटेंट व ट्रेनिंग में एक लीडिंग कंपनी बन जाएगी। सिया बस सुन रही थी और उसने कुछ नहीं कहा। वह काफ़ी थकी दिख रही थी। अभिज्ञान केवल प्रोफेशनल चीज़ों पर बातें करने की कोशिश कर रहा था। उसने सिया से पूछा भी कि वह ठीक है। सिया ने बस अपना सिर हाँ में हिला दिया। वे दोनों होटल पहुंचे। अभिज्ञान लिफ्ट के दरवाजे की तरफ देखते हुए उसके खुलने का इंतजार कर रहा था। उसी वक्त उसने अपनी दाईं कोहनी पर सिया के हाथों की पकड़ महसूस की। वह मुड़ा तो सिया ने फुसफुसाते हुए कहा, मैं बेहोश हो सकती हूँ, मैं बेहोश हो सकती हूँ। जब तक वह कुछ समझ पाता कि सिया को क्या हो रहा है, वह उसकी बाहों में झूल गई। अभिज्ञान ने मदद के लिए होटल स्टाफ को आवाज़ दी और सिया को बाहों में उठाकर अपने रूम में ले गया। होटल स्टाफ ने मेडिकल हेल्प के लिए कॉल कर दिया था। अभिज्ञान सिया के पीले पड़ चुके चेहरे को देखकर परेशान था। वह समझ नहीं पा रहा था कि सिया की तबीयत के बारे में उसकी फैमिली में किसको फोन करे। तृष्णा के आखिरी ड्रामे को देखते हुए उसे भी कॉल नहीं कर सकता था। उसने सिया के होश में आने तक का इंतजार करने का फैसला किया। सिया अब भी बेहोश थी। अभिज्ञान अपने आप से नाराज था और सुबह से ही अपने आप को प्रोफेशनल दिखाने के लिए व्यस्त होने का नाटक करता रहा और उसे पता भी नहीं चला कि कब वह इतनी बीमार हो गई। रूम की घंटी बजी तो उसने दरवाज़ा खोला। Sir, doctor. Manager medical help के साथ अंदर आया। Thank you so much, please come in. क्या हुआ? डॉक्टर ने कमरे में अंदर आते हुए पूछा। पता नहीं, ये लिफ्ट में बेहोश हो गई, अभिज्ञान ने बताया। क्या ये प्रेग्नेंट है? डॉक्टर ने पूछा। मुझे कैसे पता होगा? उसने डॉक्टर के अटपटे सवाल का जवाब दिया। I am sorry, मुझे लगा कि ये आपकी पत्नी है, डॉक्टर ने शर्मिंदा होते हुए कहा।
कयास लगाने की वजह से मैं यहाँ के लोगों को और उनकी धारणाओं को पसंद नहीं करता हूँ। हम कलीग हैं। दिल्ली से पुणे एक मीटिंग के लिए आए हैं। मीटिंग के बाद ये लिफ्ट में बेहोश हो गई। बस मुझे इतना मालूम है, उसने स्पष्ट किया। ओके ओके, डॉक्टर ने उसे अच्छी तरह से चेक किया। क्या आप मुझे बता सकते हैं इन्होंने लंच में क्या लिया था? क्या उन्हें किसी चीज़ से एलर्जी है? क्या कोई हेल्थ प्रॉब्लम है जैसे डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर? नो लंच हमने आज लंच नहीं किया, बस दो बार कॉफ़ी ली, कोई रोग पता नहीं। उसने अपने दिमाग पर जोर दिया। तृष्णा ने कहा था ब्लड प्रेशर प्रॉब्लम, लेकिन कौन सी? सिया ने खुद भी कहा है कि वह ऑफिशियली स्वीट है। क्या इसका मतलब? सोचने के बाद बोला, वन सेकेंड, वह ब्लड प्रेशर पेशेंट है, मुझे पता नहीं कि हाई या लो, और शायद डायबिटिक भी, अभिज्ञान ने कहा। ओके थैंक यू. डॉक्टर ने सिया का बीपी और शुगर लेवल चेक किया और फिर उसे दो इंजेक्शन दिए। डॉक्टर की मदद करने के लिए अभिज्ञान को उसके हाथ पकड़ने पड़े। अपने हाथों में सिया के हाथों का होना उसके लिए रोमांचित कर देने वाला था, मगर उसने खुद को संयत करने की कोशिश की। उसने डॉक्टर से पूछा, हुआ क्या है? इनका शुगर लेवल और बीपी दोनों डिप हो गया था। इन्हें इस तरह से अपनी डाइट पर लापरवाह नहीं होना चाहिए। इन्हें पता होगा कि लो बीपी और लो शुगर लेवल का कॉम्बिनेशन बेहद घातक है। साइलेंट हार्ट अटैक हो सकता था। ये तो अच्छा हुआ आपने होटल स्टाफ को बुला लिया और उनकी मदद ली। प्लीज़ ये दवाइयाँ ले आइए और चिंता मत कीजिए, इन्हें कुछ घंटों में होश आ जाएगा, डॉक्टर ने विस्तार से बताया। उसने डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया, पर्चा लिया और होटल स्टाफ से दवाइयाँ लाने को कहा, क्योंकि वहाँ सिया की देखरेख करने के लिए कोई मौजूद नहीं था। वह उसके पास आकर बैठा ही था कि उसके पास दिल्ली के ऑफिस से कॉल आई। Yes Abhigyan this side. Sir Siya ma'am अपना फ़ोन नहीं उठा रही हैं, किसी ने फ़ोन पर दूसरी तरफ से बोला। वह सो रही होगी, बड़ा लंबा और थकाऊ दिन था। अगर कोई काम है तो आप मुझे बता सकते हैं। अभिज्ञान ने सिया की तबीयत के बारे में बताना सही नहीं समझा। सर मैम ने दोपहर में क्लाइंट की कुछ नई ज़रूरतें बताई थी। हमने उसके मुताबिक टेक्निकल प्रेजेंटेशन अपडेट करके ईमेल कर दिया है। मैं इसे आपको भी फॉरवर्ड कर देता हूँ। कृपया इसे देख लें और कुछ भी ज़रूरत हो तो ज़रूर कॉल करें। टेक्निकल हेड सुमित दर्शन ने कहा। श्योर, थैंक यू, अभिज्ञान ने जवाब दिया और फ़ोन काट दिया। ईमेल देखने के लिए वह लैपटॉप ढूंढ रहा था कि उसे याद आया कि सिया को लिफ्ट से अपने रूम तक वह अपनी बाहों में लेकर आया था, तो फिर उसका सामान किसने उठाया? ओह गॉड! इतना कहकर अपने लैपटॉप बैग और सिया के पर्स को ढूंढने के लिए वह तेजी से कुर्सी से उठा और रिसेप्शन व सिक्योरिटी को फ़ोन किया। उन्हें पूरी घटना बताई और बैग को ढूंढने के लिए मदद मांगी। होटल स्टाफ ने उसे सिक्योरिटी कमरे के जरिए सब पता करने का आश्वासन दिया। कुछ देर में एक होटल बॉय भीतर आया। उसने बताया कि उनका सामान वह खुद लाया था। जब वह सिया मैडम को सेटल कर रहे थे तो वहीं सिटिंग कॉर्नर में रखकर चला गया था। सामान कुर्सी के पीछे ही था। उसने लड़के को गले लगा लिया।
Thank you so much, बहुत सुकून मिला, मैं परेशान हो गया था। लड़का हैरान हो गया और मुस्कुराते हुए वहां से चला गया। उसका लैपटॉप पूरी तरह से डिस्चार्ज हो चुका था। अभिज्ञान ने उसे चार्जिंग पर लगा दिया और सिया का लैपटॉप खोल लिया। उसे वाईफाई से कनेक्ट किया और मेल चेक करने लगा। बहुत सी ईमेल्स थी ऑफिस से। उसने टेक्निकल टीम को दूसरी आवश्यकताओं के लिए रिप्लाई किया। जब वह अपना ईमेल अकाउंट लॉग ऑफ कर रहा था, उसने सिया की डेस्कटॉप पिक्चर देखी। दो बच्चे, एक लड़का और एक लड़की, बहुत प्यारे। उसके दिमाग ने फिर से चेतावनी दी, क्या उनके पर्सनल लैपटॉप को ऐसे चोरी छिपे देखना चाहिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। उसके अंदर के फरिश्ते ने कहा, सिर्फ तस्वीरें। अंदर के शैतान ने आग्रह किया और फरिश्ता सहमत हो गया। अभिज्ञान और तस्वीरों की तलाश में सिया के लैपटॉप में ब्राउजिंग करने लगा। उसने एक बार सिया की ओर देखा, वह अभी इंजेक्शन के असर में सो रही थी। अभिज्ञान ने पिक्चर फोल्डर खोला। उसके अंदर करीने से लेबल किए हुए कई फोल्डर्स थे। वह कितनी ज़्यादा सुघड़ और व्यवस्थित महिला है। सोचते हुए उसने उसकी तस्वीरें देखना शुरू किया, जिसमें वह अपने बच्चों और पति के साथ छुट्टियों पर थी। ओह, वह फिट ड्रेस में कितनी अच्छी दिखती है। फिर वह ऑफिस में अक्सर ही सिर्फ ढीले कुर्ते क्यों पहनती है? ज़्यादातर बोरिंग कपड़े ही क्यों? वह एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर घूम रहा था। इसी बीच उसने एक फोल्डर देखा, एक्साइल यानी निर्वासन या वनवास। अब ये कौन सी जगह है? उसने उस फोल्डर को खोला, एक भी तस्वीर नहीं थी। पूरा फोल्डर अनगिनत डॉक्यूमेंट से भरा हुआ था। उन पर कोई नाम नहीं था, सिर्फ डॉक्यूमेंट वन, डॉक्यूमेंट टू लिखा हुआ था। यह उसे बहुत उबाऊ लगा, सो उसने फोल्डर बंद कर दिया और फोल्डर का नाम दोबारा पढ़कर वह ठिठक गया, एक्साइल। पर एक्साइल क्यों? किसका एक्साइल? क्या वह किसी जंगल सफारी पर गई थी या किसी रिट्रीट में जंगल में गई थी? हो न हो अपनी रचनात्मक सोच के जुनून के चलते ऐसा नाम रख दिया होगा। लेकिन है क्या इन डॉक्यूमेंट्स में? कविताएं या मेमोयर? वह मुस्कुराया और उसे दोबारा खोला। अभी आप सुन रहे थे विनीता अस्थाना जी का लिखा खूबसूरत उपन्यास बेहया का भाग दो। आगे के भाग सुनने के लिए बने रहिए kahani gold के साथ। धन्यवाद।